उत्तर प्रदेश के कानपुर में नई सड़क इलाके में हुई हिंसा के बाद जांच में खुलासा हुआ कि हिंसा के मास्टरमाइंड हयात जफर हाशमी कानपुर की एक NGO Maulana Mohammad Ali Jauhar fans association का अध्यक्ष है। इस संस्था को पिछले कुछ वर्षों में 50 करोड़ रुपए से भी ज्यादा की फंडिंग मिली है। एनजीओ के नाम पर चार बैंक अकाउंट हैं, जिसमें भारी मात्रा में खाड़ी देशों से मिली राशि जमा है। ये तीन अकाउंट कानपुर के बाबूपुरवा, करनालगंज और बीकनगंज इलाकों में है। चौथा अकाउंट पंजाब नेशनल बैंक में है। प्रचंड गर्मी और लू की मार झेल रहे देशवासियों को 16 जून के बाद राहत मिल सकती है। मौसम विशेषज्ञों का दावा है कि अगले सप्ताह से प्री मानसून की गतिविधियां शुरू होंगी, जिसका असर पहाड़ों से लेकर नीचे मैदानी इलाकों तक दिखेगा। इसी दौरान लू की मार झेल रहे दिल्ली, हरियाणा, पंजाब और यूपी में बारिश से कुछ राहत मिलने का अनुमान लगाया गया है। पिछले कुछ दिनों से देश में कोरोना के नए मामलों में इजाफा देखने को मिल रहा है, जो सरकार और आम लोगों के लिए चिंता का विषय साबित हो सकता है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार भारत में पिछले 24 घंटों में कुल 8,329 नए कोविड 19 मामले दर्ज किए, जो कल से 9.8 प्रतिशत की वृद्धि को दर्शाता है। अमेरिका में महंगाई मई महीने में चार दशकों के अपने सबसे ऊंचे स्तर 8.6 प्रतिशत पर पहुंच गई है। इसके पीछे मुख्य कारण गैस, खानपान और अन्य जरूरी वस्तुओं की कीमतों में बढ़ोतरी है। उत्तर प्रदेश के 16 लाख राज्य कर्मचारियों, शिक्षकों व शिक्षणेतर कर्मचारियों को जुलाई से तीन फीसद की बढ़ी हुई दर से महंगाई भत्ते डीए का नकद भुगतान होने की उम्मीद है। ग्यारह दशमलव पाँच दो लाख पेंशन भी बड़ी दर से महंगाई भत्ता दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश में हिंसक घटनाओं को लेकर सीएम योगी आदित्यनाथ ने सभी असामाजिक तत्वों के खिलाफ सख्त कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। एडीजी कानून व्यवस्था प्रशांत कुमार ने बताया कि सहारनपुर, प्रयागराज समेत प्रदेश के छह जिलों में उपद्रव करने वाले 136 लोगों को अब तक गिरफ्तार किया गया है। उन्होंने कहा कि शांति भंग और उपद्रव करने वाले सभी दोषियों को चिन्हित कर लिया गया है। इन लोगों के खिलाफ कठोर कार्रवाई की जाएगी। उनके विरुद्ध गंभीर धाराओं में अभियोग पंजीकृत किए जाएंगे। सरकारी और निजी संपत्तियों को पहुंचाई गई क्षति की इनसे वसूली भी की जाएगी। हिंदी सिनेमा को कंपनी, सरकार और रंगीला जैसी फिल्में देने वाले निर्देशक राम गोपाल वर्मा अब अपनी अगली पेशकश लड़की एंटर द गर्ल ड्रैगन के साथ तैयार हैं। इसे सिनेमाघरों में 15 जुलाई को रिलीज किया जा रहा है। फिल्म में पूजा भालेकर के अलावा पार्थ सूरी, राजपाल यादव और अभिमन्यु सिंह अहम किरदारों में नजर आएंगे। गोसाईगंज अयोध्या में शराब माफिया के खिलाफ चल रहे अभियान के अंतर्गत पुलिस ने प्रभारी निरीक्षक कृष्ण कुमार मिश्र के नेतृत्व में कार्रवाई करते हुए गैंगस्टर एक्ट के आरोपित जहरीली शराब माफिया के चल अचल संपत्तियों को जब्त कर लिया, जिसकी कीमत लगभग अड़तीस लाख बयासी हजार रुपये बताई जा रही है।
जिसमें सबसे अधिक संपत्ति मो वैस अंसारी का है, जो चौबीस लाख सैंतीस हजार पाँच सौ पचास रुपये की संपत्ति एसडीएम और सीओ के द्वारा कल कुर्क करके अपने कब्जे में कर लिया। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच पाँच मैचों की टी बीस सीरीज का दूसरा मैच 12 जून को बाराबती स्टेडियम कटक में खेला जाएगा। दक्षिण अफ्रीका की टीम इस सीरीज में एक माइनस शून्य से आगे है।